Hello everyone, how are you? I am Piyush Gupta, chartered accountant. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं income tax का हमारा सर्टिफिकेशन कोर्स। सो, सबसे पहले जब भी हम इसको स्टार्ट करेंगे तो हमें ये पता होना चाहिए कि एक्चुअल में हम सीखने को क्या वाले हैं और ये हमारे लिए कैसे यूजफुल होने वाला है और कौन कौन इस कोर्स को कर सकता है। ये तीन कोर्सेज मतलब क्वेश्चन जो है आपके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे हम इस क्वेश्चन वीडियो में एक बार डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले income tax अगर आप पढ़ रहे हैं तो मोस्ट प्रोबेबली आपको कुछ ना कुछ एक इसका आइडिया डेफिनेटली रहेगा। income tax अभी जब भी हम कुछ अर्न करते हैं सो गवर्नमेंट हमसे उस पे कुछ ना कुछ टैक्स चार्ज करती है, ठीक है। सो अभी क्या होता है कि उस टैक्स को कितना पे करना है और कैसे उस टैक्स को कम से कम करके कितना मैक्सिमम मैक्सिमम हम सेव कर सकते हैं, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। सो that's why इसमें हमारे पास स्कोप बहुत अच्छा होता है। अब हर पर्सन को जिसने भी कुछ ना कुछ अर्न किया है अपनी income tax return फाइल करनी होगी। अब जब वो income tax return फाइल करेंगे तो अब नॉर्मल पर्सन को समझिए ना, आप ही अपने बारे में सोचिए, तो अभी एट प्रेजेंट क्या आपको पता है कि कैसे रिटर्न फाइल करनी है? नहीं पता है, वो हम सीखेंगे। बट आपको क्या, अगर अर्निंग आपने करी है, कहीं पे आप जॉब भी कर रहे हैं, सो आपको रिटर्न तो फाइल करनी पड़ेगी। सो जैसे ही रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी आपको किसी ना किसी लीगल एडवाइजर की एक रिक्वायरमेंट होगी। सो, यहाँ पे जैसे ही लीगल एडवाइजर की रिक्वायरमेंट हुई, आपका रोल आ गया। अब जब इस टैक्सेशन को आप सीख जाएंगे तो उसके बाद आप किसी की हेल्प कर पाएंगे। सो, वहां पे आपके लिए अर्निंग का स्कोप बढ़ गया, ठीक है। सो, हम समझेंगे कि कैसे कैसे कितना ज्यादा स्कोप है हमारे पास ओवर the time, इन चीजों को समझेंगे और कैसे एक इसको अपने बिजनेस को, अपनी जो हम अगर प्रैक्टिस का काम स्टार्ट कर रहे हैं तो कैसे उसको ग्रो कर सकते हैं। जिन स्टूडेंट्स ने, अगर आपने जीएसटी के और हमारा टैली का कोर्स है, हमारा उसका एक्सेल का कोर्स है या और भी कोई सर्टिफिकेशन कोर्स आप कर रहे होंगे, सो आइडिया होगा कि हम कैसे पढ़ते हैं, क्या करते हैं। और अगर ऑल टुगेदर आप कर रहे हो तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा ट्रेमेंडस आपके लिए स्कोप है फ्यूचर में। देखिए, जो भी हम सीखेंगे इसको कोई भी पर्सन अटेंड कर सकता है, मतलब डजेंट मैटर आप कॉमर्स फील्ड के हैं या नहीं है, बिल्कुल भी कहीं पे भी आपको एक परसेंट भी ऐसा फील नहीं होगा कि कॉमर्स फील्ड के नहीं है तो मतलब दिक्कत आ रही है। सो, हमारे कोर्सेज की एक स्पेशलिटी यही है, इस चीज़ को ध्यान में रख के बनाया गया है सारे कोर्सेज को। अगर आपने कोई और कोर्सेज देखे होंगे तो आपको डेफिनेटली पता होगा कि जो भी कोर्स हम पढ़ते हैं, जो भी हम स्टडी कर रहे हैं, सो उसमें स्पेशल यही चीज़ फोकस करी गई है कि कोई भी स्टूडेंट, कोई भी पर्सन जिसको जीरो नॉलेज है तो वो जीरो से सीख सकता है। जब मैं जीरो से कह रहा हूँ तो मतलब मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, इससे पहले आपकी कॉमर्स बैकग्राउंड थी, साइंस बैकग्राउंड थी, हर कोर्स इस लेवल से डिजाइन करा गया है, इस तरह से कवर किया गया है कि इवन क्लास टेंथ का स्टूडेंट जो पास आउट है, टेंथ पास आउट, तो वो भी सीख सकते हैं। तो जब मैं टेंथ पास आउट कह रहा हूँ तो टेंथ में तो हमारे पास वैसे ही ऑप्शन नहीं है कि हमें साइंस या कॉमर्स जैसा कुछ। आप इलेवेंथ के स्टूडेंट हैं, ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं, उसके बाद के कोई भी आप किसी भी फील्ड में कर रहे हैं, या आप बिजनेसमैन हैं, अपने खुद की income tax आप मैनेज करना चाहते हैं, अपनी अर्निंग को मैनेज करना चाहते हैं, तो भी आपके लिए ये एकदम परफेक्ट कोर्स है। ठीक है, हर चीज को बहुत ही ईजी लैंग्वेज में समझेंगे। मतलब वो ऐसा नहीं है हमारे लिए कि मुझे भी कुछ ऐसी टेंशन नहीं है कि आपको दिखाना है कि हाँ भाई मुझे बहुत आता है या मैं अपने आप को बहुत ज़्यादा हाई फाई उसमें एकदम हाई लेवल का पढ़ाऊँ आपको। नहीं, हर चीज़ को बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में, आसान लैंग्वेज में समझेंगे, जिसको प्रैक्टिकली यूज होना है उस लेवल से समझेंगे। ठीक है, तो ये आपकी बात रही। इस कोर्स के बाद अर्निंग अपॉर्चुनिटीज बहुत है। देखिए, income tax, G S T, Tally, Excel, ये ही तो वो कोर्सेज हैं, ये ही वो कोर एरियाज हैं जहाँ पे एक सीए वर्क करता है। ठीक है, सो आपको सीए कितना अर्न करते हैं इसकी जानकारी मुझसे बेटर शायद आपको होगी। ठीक है, सो आइडिया रहता है। वो सब चीजें जब आप सीख जाओगे तो why can't you earn that much, आप उसमें डेफिनेटली उतना अर्न कर सकते हैं। ठीक है, सीए के पास कुछ एक्स्ट्रा चीजें भी अलाउ होती हैं, कुछ क्वालिफिकेशन का डेफिनेटली इम्पैक्ट आता है, बट स्टिल अगर आप उसको अच्छे से सीखते हो ना तो थियोरेटिकल नॉलेज से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, प्रैक्टिकल नॉलेज। प्रैक्टिकली आपको कितनी नॉलेज होती है, धीरे धीरे ओवर the life आप इन चीज़ों में अपनी एक्सपर्टाइज अगर ग्रो करते हो तो मतलब कोई लिमिट नहीं है, आपकी कैपेबिलिटी के ऊपर डिपेंड करता है आप कितना भी इस चीज़ में अर्न कर सकते हैं। तो इसी के साथ हम नेक्स्ट वीडियो से इसको स्टार्ट करते हैं अपना कोर income tax. ठीक है, तब तक के लिए बाय बाय।